हेलो फ्रैंड्स वेल्कम बेक ऐग चैनल मञ्जूoder व्लोग्स तो फ्रैंड्स जो मैंने देखिए आपको स्वाटर दिखाया था जो मैं बना रही थी ति मैंने इससे पहले वीडियो में आपको दिखाया था वह स्वाटर ठीके यह उसके मैने सॉक्स बनाई है यह तेखिये ये मैंने आधी बनी हुई इसलिए दिखाईए ताकि आप लोगों को बनाने में कोई दिक्कत ना हो देखे फ्रेंट्स ठीक है और ये देखे मैंने आधे-ाधे फंदे दोनों साइड करके ना जो मैंने आपको बताया था दोनों सलाईों में से एक-एक फंदा लिया और फिर उसको बुन लिया एक फंदा रैडी होगे मेरे पास फिर मैंने दो फंदों का एक फंदा बनाया और एक फंदे के उपर से एक फंदे को उतार दिया ठीक है फ्रेंट्स तो मेरे यहां इस तरह से बंद किया है यहां मैं डोरी डालने के लिए इसमें छेक भी बनाए है यह देखिए यहां डोली डाल दूँगी इधर ही मेरे फंदने आ जाएंगे ठीक है और यह देखिए फ्रेंड्स यह मैंने बनाई है उसकी कैप तो यह है नियूबोर्ण बेबी की है और यह जोकर कैप है जो की एक तो ना फ्रेंड्स इतनी बड़ी वाली बनती है वह मैंने उसकी जोकर कैप की भी वीडियो डाली हुई है आप मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं लेकिन यह मैंने जोकर कैप में थोड़ा सा शोट लिया है क्योंकि यह नियूबोर्ण बेबी का है न तो देखिए अगर हम बच्चे को ऐसे लिटाएंगे तो यह इस तरह मुड़के ठीक है यह सतर फंदे डाले हैं और इसको मैंने धाई इंच तक प्लेन बुनाएं पहले मैंने यह देखिए थोड़ा सा बॉर्डर बनाया है ठीक है और उसके बाद मैंने यह प्लेन बुनाया है यह यहां तक है बिल्कुल प्लेन है ठीक है और इसके बाद मैंने दो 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 नो में तो फंदे घटाएं, इससे साइड से, दोनों साइड से चलाई को स्टर्ट करने में। जिससे कि मेरी ये इतनी बैठ गई है friends, है न? और अगर मैं एक एक फंदा उठाती आप समझ सकते हैं, एक एक फंदा घटाती sorry अगर मैं एक एक फंदा घटाती ना दोनों साइड से तो इसकी लंबाई इतनी हो जाती इतनी कम से कम यह देखे इतनी बैठती तो वह चोटे बेबी को ना ऐसे मुड़के उसके सरके नीचे आती प्रॉब्लम हो जाती तो इसलिए मैंने इसको थोड़ा छोटा बनाया है फ्र यह मेरा यह स्वर्टर है इसका इसका वीडियो भी मैं आप लोगों को दिखा चुकी हूँ है ना अभी सिलाई नहीं हुए फ्रेंट्स ना इसकी सिलाई हुए ना इसकी ठीक है और यह देखे इसमें यह पॉम-पॉम लगेगा यहां डोरी डलेगी पॉम-पॉम लगेगा और शिलाई होगी तो यह इसमें इतना काम मेरा बाकी रह गया है यह मैंने आपको अधूरा इसलिए दिखा है फ्रेंट्स ताकि आप लोगों को अच्छे से समझा जाए कि यह क्यासे बनाया है ठीक है फ्रेंट्स तो आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी फ्रे कीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू